Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है Xylem और Phloem को लेके कि Xylem और Phloem किसके पार्ट हैं, कैसे पार्ट हैं, क्या काम होता है, क्या फंक्शन होता है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो xylem and the phloem are the parts of complex permanent tissue. Complex permanent tissue have two types which are known as xylem and which are known as phloem. Phloem और xylem दोनों के दोनों पार्ट होते हैं Complex Permanent Tissue के। These are the parts of complex permanent tissue. Permanent means यहाँ पे सेल की जो ग्रोथ, सेल की जो डिवीज़न है वो सेल डिवाइड करने के लिए कैपेबल नहीं है। सेल की डिविजिबिलिटी जो पावर है वो लूज हो चुकी है, अब सेल्स हो चुकी हैं परमानेंट। तो अभी सेल्स जो परमानेंट हो उसकी उनके पास क्या क्या है, उनके पास दो टाइप के टिश्यू है, Xylem and Phloem. Xylem और Phloem दोनों के दोनों एक टाइप के वेस्कुलर टिश्यू हैं। वेस्कुलर टिश्यू हैं जो प्लांट के लिए ग्रोथ का काम करते हैं, ना कि सेल डिवाइड करके, अदरवाइज उनको कोई ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करके कि जिससे उनको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, फूड प्रोवाइड करते हैं, वाटर प्रोवाइड करते हैं, ताकि प्लांट अपना डेवलपमेंट कर सके। सो फर्स्ट है xylem. Xylem carry water from roots to the leaves. तो ये है Xylem का डायग्राम। Xylem के डायग्राम में यहाँ पे देख रहे हो ये जो वॉल्स होती है, सबसे पहले थिक वॉल्स, बहुत ही मोटी मोटी सी वॉल्स होती हैं, कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है, कोई भी वॉल इसके बीच में नहीं है, पूरे Xylem फाइबर्स के बीच में कोई भी वॉल प्रेजेंट नहीं है। वहीं पे Phloem में देखेंगे तो यहाँ पे वॉल्स होंगी, वॉल्स, सेल वॉल्स प्रेजेंट होती है, एज ए बैरियर प्रेजेंट होती है। यहाँ पे नो एंड ऑफ वॉल, यहाँ पे कोई भी वॉल्स प्रेजेंट नहीं है। अगर बात करें Xylem की तो Xylem देखो, Xylem फाइबर जो काम करता है, Xylem से जल, वाटर के ट्रांसपोर्ट के लिए काम करता है Xylem. वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है प्लांट्स में, रूट्स के पास होते हैं छोटे छोटे से रूट्स हेयर्स, वो रूट्स हेयर्स वाटर को कर लेते हैं सॉइल से एब्जॉर्ब। अब रूट हेयर्स ने किया वाटर को एब्जॉर्ब, तो अभी बाकी पूरे प्लांट को भी तो उसकी सप्लाई करनी है, तो वो सप्लाई करने का काम करता है Xylem की। प्लांट ने क्या किया, मिट्टी से पानी को लिया, उस पानी को आगे ऊपर तक लीव्स तक, ताकि ट्रांसपिरेशन प्रोसेस हो सके, प्लांट अपना ग्रो कर सके। हमारी जैसे ह्यूमंस की बात करते हैं तो ह्यूमंस की बॉडी में जो वेस्कुलर टिश्यू है वो हमारा ब्लड होता है। ब्लड अगर हम रेस्पिरेशन करते हैं तो ब्लड के साथ ऑक्सीजन मिक्स होके जाती है, हम पानी पी रहे हैं तो ब्लड के साथ मिक्स होके जा रही है। अगर हम कोई खाना खा रहे हैं, कोई किसी भी टाइप का न्यूट्रिशन ले रहे हैं, तो न्यूट्रिशन भी स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब, कंप्लीटली एब्जॉर्ब होने के बाद लिक्विड की फॉर्म में ऑलवेज, ऑलवेज ब्लड वेसल के साथ मिक्स होके पूरी बॉडी को एज ए एनर्जी की फॉर्मेशन में फूड की सप्लाई करता है। तो वहीं पे यहाँ पे Xylem है, Xylem ने, प्लांट्स ने क्या किया, वाटर को एब्जॉर्ब किया, Xylem ने दे दिया। अब Xylem कैसा होता है देखो, Xylem carry water from roots to leaves. यहाँ पे है रूट्स, यहाँ पे है लीव्स।
Xylem क्या करता है, रूट, वाटर को एब्जॉर्ब करके लेके जाता है। Made up of dead cell. अब जो Xylem होता है उसके पास जितनी भी सेल्स होती हैं डेड सेल आती हैं, यानी कि डेड सेल आती है तो काम करता है स्क्लेरेन्काइमा। डेड सेल जहाँ भी होंगी मतलब वहाँ पे स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू या स्क्लेरेन्काइमा सेल्स काम करेंगी। Cell wall is made up of lignin. Lignin माने क्योंकि यहाँ पे इनकी जो सेल वॉल होती है बहुत ही थिक होती है, माने लिग्निन की बनी हुई होती है। और लिग्निन कैसा होता है, लिग्निन, आ, उसको एज ए बैरियर काम करता है कि वाटर का ट्रांसपोर्ट इधर उधर ना हो, एक डायरेक्शन में जाए, उसके लिए काम करता है। Cells do not have a cytoplasm. अब इस Xylem फाइबर के पास, Xylem के पास जो भी सेल्स होती हैं कोई साइटोप्लाज्म नहीं होता है, फ्री फ्रॉम साइटोप्लाज्म होती हैं। Carries water in unidirectional, root से एब्जॉर्ब करके एक ही डायरेक्शन में, एक ही डायरेक्शन में वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है, इसलिए इसको बोला जाता है unidirectional. Found in the centre of vascular bundle. जो भी vascular bundles होते हैं, जो भी vascular bundles होते हैं उनके सेंटर में पाया जाता है xylem. Passive transport of water and minerals, यहाँ से रूट्स ने एब्जॉर्ब कर लिया, प्लांट एक ही, वाटर एक ही डायरेक्शन में प्लांट की लीव्स तक जा रहा है। ये है पैसिव टाइप, जहाँ पे ज़्यादा एनर्जी की नीड नहीं है, एनर्जी की ज़रूरत ही नहीं है। वाटर का ट्रांसपोर्ट ऐसे ही हो रहा है क्योंकि प्लांट को करना है रेस्पिरेशन, तो इस डायरेक्शन में होता है। फोर टाइप्स, अब Xylem के पास चार टाइप होते हैं, कौन कौन से होते हैं? ट्रैकिड्स होती हैं, वेसल्स होती हैं, xylem parenchyma and xylem fibres. यहाँ पे xylem parenchyma and xylem fibre, xylem यहाँ पे सेल्स होती हैं बेटा स्क्लेरेन्काइमा, क्योंकि डेड टिश्यू होता है, डेड सेल्स होती हैं। अगर वहीं पे phloem की बात करें, phloem carries food from leaves to growing part and storage organ. अब जो phloem का काम होता है वो फूड को ट्रांसपोर्ट करना होता है, क्योंकि लीव्स में, लीव्स में प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल जिसका कलर होता है ग्रीन, और वो क्या करता है सनलाइट को कैप्चर होते हैं उनमें होता है ग्रीन कलर। तो प्लांट्स क्या करते हैं उस ग्रीन कलर यानी क्लोरोफिल का यूज़ करके फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं, क्योंकि क्लोरोफिल क्या करता है सनलाइट को कैप्चर करने में हेल्प करता है, सनलाइट को पकड़ने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे अब फूड कहाँ बन रहा है, फूड बन रहा है लीव्स में, प्लांट का फूड बन रहा है लीव्स में। अब लीव्स में है तो एक ही डायरेक्शन में तो वो उसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, क्योंकि उसको ब्रांचेस में भी करना होता है। फूड का तो हर बॉडी पार्ट्स में जाना ज़रूरी होता है फूड का, क्योंकि हर बॉडी पार्ट को ग्रो करना होता है उस एनर्जी को यूज़ करके जो उसको फूड से मिलती है।
सेकेंड है made up of living cells. इसके पास जितनी भी सेल्स होती हैं सारी लिविंग सेल्स होती हैं phloem के पास। सेल वॉल, यहाँ पे सेल वॉल थिन होती है, माने यहाँ पे सेल वॉल थी थिक सेल वॉल थी, लिग्निन की बनी हुई थी। अब यहाँ पे है थिन सेल, सेल वॉल, ये बनी हुई है सेलुलोज की। सेलुलोज हार्ड टू डाइजेस्ट होता है। Cell wall is made up of cellulose, cellulose से बनी हुई होती है। Cells are permeable to food, जितनी भी सेल्स इसके पास होती हैं पानी का कोई काम नहीं है, वहाँ पे परमिएबल होती है फूड के लिए। Energy liberated in the form of ATP. अब खाना बन रहा है, प्लांट खाना खा रहा है, फोटोसिंथेसिस हुई है, उसको अपना फूड मिल रहा है, फूड मिल रहा है तो, अ, सिंपल है कि वहाँ पे एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होती है। एनर्जी, अ, रिलीज होती है क्योंकि खाना बन रहा है, प्लांट उस खाने का यूज़ करके एटीपी की फॉर्मेशन करेगा जो प्लांट को ग्रो करने में हेल्प करेगी। क्योंकि जितने भी लिविंग बींग्स हैं अगर वो रेस्पिरेशन करते हैं तो उनको एनर्जी की ज़रूरत होती है। कोई भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है, माने एनाबॉलिक एक्टिविटी, कैटाबॉलिक, कोई चीज़ बॉडी में बन रही है, कोई चीज़ बॉडी में कट रही है, हर चीज़ के लिए एटीपी रिक्वायर्ड होता है। अगर बॉडी में एटीपी की कमी है तो बॉडी ठीक से फंक्शनिंग नहीं कर पाएगी, क्योंकि हर फंक्शन करने के लिए, छोटे सा छोटा बॉडी को फंक्शन करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो एनर्जी मिलती है हमें फूड से। ऐसे ही सेम प्लांट्स के साथ होता है। कैरीज फूड बाय डायरेक्शनल, यहाँ से ऊपर से नीचे, यानी कि बाय डायरेक्शनल काम करता है। यहाँ पे फूड के फ्लो करने के लिए टू वेज होते हैं, एक जाने का रास्ता एक आने का रास्ता। ऐसे ही जो फूड होता है वो बाय डायरेक्शनल फ्लो करता है। आउटसाइड ऑफ वेस्कुलर बंडल, मान लो ये वेस्कुलर बंडल है, अंदर तो Xylem, यहाँ होगा phloem. ऐसे एक्टिव ट्रांसपोर्ट बहुत एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि फूड को फोटोसिंथेसिस की है प्लांट ने, फूड को हर प्लांट में पहुंचाना है तो काम करेगी एनर्जी, क्योंकि एक्टिव ट्रांसपोर्ट में एनर्जी काम करती है। अगर टाइप्स की बात करें तो फोर टाइप्स होते हैं। Phloem फाइबर्स होते हैं जो, अ, मिनरल और अ, फूड के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं। कुछ ऐसी साइड ट्यूब्स होती हैं, कंपेनियन सेल्स होती हैं, phloem पैरेन्काइमा होते हैं। तो ये था एक छोटा सा topic difference between xylem and phloem. तो कैसे एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। Xylem हमारे वाटर का ट्रांसपोर्ट करते हैं, सेल वॉल इनकी थिक होती है, कोई, अ, बीच में मेम्ब्रेन नहीं होती है, कंटिन्यूस फ्लो होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है, लिग्निन की बनी हुई होती है। अगर phloem की बात करें तो phloem के पास होती है लिविंग सेल्स पाई जाती हैं। जो सेल वॉल होती है थिन होती है और सेलुलोज की बनी हुई होती है, बाई डायरेक्शनल काम करता है।